आज की इस कहानी का नाम है मूर्ख दोस्त। एक बार कुछ दोस्त घूमने के लिए निकले। वह अच्छे दोस्त थे और घूमते हुए जंगल की तरफ जा रहे थे। जब सभी दोस्त जंगल में पहुंचे तो उन्होंने अपने खाने के लिए सामान निकाला और कहा कि अब हमें खाना खा लेना चाहिए, फिर हम आगे का सफ़र तय करेंगे, क्योंकि शाम तक हमें घर भी पहुंचना है। इसलिए पहले थोड़ा सा खाना खा लिया जाए। फिर सभी लोग खाना खाते हैं और खाना खाकर जैसे ही उठे तो उन्होंने कहा कि अब हमें इस जंगल में थोड़ी थोड़ी दूरी पर घूमते हुए और आनंद के साथ यात्रा करनी है। फिर सभी लोगों ने अपना सामान उठाया और चलने लगे। सबसे पहले ही जब कुछ दूरी पर चले तो उन्होंने कहा कि हमें एक दूसरे को देख लेना चाहिए कि कोई कहीं पीछे तो नहीं छूट गया है। उनमें से जब एक ने गिनती की तो अपने आप को नहीं गिना, बाकी पांचों को गिना और कहा कि हम तो केवल पांच ही हैं, लेकिन हम तो छह होने चाहिए। इसका मतलब एक दोस्त हमारा कहीं छूट गया है। फिर बारी बारी से सभी ने गिनती की, लेकिन गिनती करते समय उन्होंने अपने आप को छोड़कर बाकी पांचों को गिना। अब वह समझ गए कि एक उनमें से कहीं छूट गया है, अब हमें उसे ढूंढना चाहिए। तो सभी मिलकर उस दोस्त को ढूंढने लगे। जब ढूंढते हुए काफी समय हो गया तो थक कर एक जगह बैठ गए और सोचने लगे, एक साथी हमारा आया था, वह भी हमसे खो गया है, अब हम अपने साथी को कैसे ढूंढेंगे। तभी वहां से एक आदमी गुजर रहा था। उस आदमी को गुजरते देख उनमें से एक दोस्त ने पूछा कि क्या आपने हमारे किसी साथी को पीछे देखा है? तो उसने कहा, मुझे तो कोई नहीं मिला। उसने कहा कि हम छह लोग चले थे और अब केवल पांच ही हैं। तब आदमी ने सोचा कि यह तो लोग मूर्खता की बातें कर रहे हैं, जबकि छह के छह यही खड़े हुए हैं। फिर उस आदमी ने कहा कि तुम तो पूरे पागल हो, लेकिन उसने कहा कि जब हम गिनती करते हैं तो हम पांच ही निकलते हैं। तब उस आदमी ने कहा, तुम गिनती कैसे करते हो? तब भी अपने आप को छोड़कर बाकी लोगों को उसने गिना और पांच लोग बताएं। तो उस आदमी ने कहा कि ऐसे नहीं गिनते, गिनते वक्त अपने आप को भी गिनना चाहिए क्योंकि तुम भी आपस में दोस्त हो। अब उनकी बात समझ में आ गई कि हम अपने आप को नहीं गिन रहे थे, बाकी तो हम सब यही हैं, इसलिए कहते हैं कि ज़्यादा तेज होना भी मूर्खता का परिणाम साबित होता है। इस कहानी से आपने क्या सीखा? नीचे कमेंट हमें ज़रूर बताएं।